हम लोग दिन में जन आधार कार्ड की काफ़ी केवाईसियाँ कर रहे हैं, लेकिन ज़रा रुको, अगर आप जन आधार कार्ड की फैमिली केवाईसी करवाने की सोच रहे हो या फिर करवा रहे हो तो थोड़ा सा रुको और ये video देख लो। कुछ अपडेट है जिनके बारे में आप सबको ज़रूर जान लेना चाहिए, क्योंकि कुछ लोगों को फैमिली केवाईसी करवाने के बाद बड़ी दिक्कतें आ रही है। मैं नहीं चाहता कि आप सबको भी वो दिक्कतें आए। दिक्कतें क्या है, एक तो मैंने आपको पिछले video में बताया था कि अगर किसी भी जन आधार कार्ड को लंबे टाइम से अगर अपडेट नहीं किया गया है या फिर जन आधार कार्ड में रसीद संख्या दर्ज है, आधार की जो रसीद संख्या वो दर्ज है, और अगर आपने केवाईसी कर दी तो उसके बाद आप कभी भी उस रसीद संख्या को हटा नहीं पाएंगे अभी के टाइम में, और ना ही कोई एडिटिंग कर पाएंगे, ना मोबाइल नंबर जोड़ पाएंगे, ना बैंक अकाउंट डिटेल, कुछ भी नहीं कर पाएंगे। एक तरह से आपका जो जन आधार कार्ड है वो लॉक हो जाएगा। बाकी इसके बारे में अगर आप ज़्यादा जानना चाहते हो तो आप पिछला video देख सकते हो, वहाँ पर हमने इसके बारे में कंप्लीट डिटेल में बात की। अब चलिए बात करते हैं दूसरे पॉइंट की। लोग आते हैं केवाईसी करवाने के लिए, मुख्यतः कोई भी एक व्यक्ति आता है कि यार मेरा ये काम करना है, तो हम बोलते हैं कि पहले केवाईसी करवानी होगी, तो वो पूरे परिवार के आधार कार्ड ले आता है और आधार कार्ड से हम फटाफट केवाईसी कर देते हैं। ईमित आधार देखता भी नहीं है, आधार कार्ड मिलाता भी नहीं है और फटाफट केवाईसी कर देता है, जिससे लोगों को बड़ी समस्या आने वाली है। आप सबको पता ही होगा, अगर आपने पिछले video देखे हैं, जैसे ही आप केवाईसी करते हो तो आधार कार्ड में जो नाम लगा हुआ है, जो डेट ऑफ बर्थ लगी हुई है, जो पिता का नाम लगा हुआ है, वो जो सब डिटेल है, जेंडर तो चलो सेम ही है, वो सब जो डिटेल है वो ऑटोमेटिक ही आपकी जन आधार कार्ड में अपडेट हो जाएगी, इवन फोटो भी अपडेट हो जाएगा और उसमें आप बाद में जन आधार कार्ड में सुधार नहीं करवा पाएंगे। अब बहुत सारे लोग ऐसे हैं जिनके जन आधार कार्ड तो सही है, किसी ना किसी वजह से वहाँ पर कोई दूसरा डॉक्यूमेंट लगा के या फिर किसी भी तरीके से वहाँ पर जन आधार कार्ड को सही किया गया है या फिर सही बनाया गया है, लेकिन जो आधार कार्ड है उसे अपडेट करवाने की ज़रूरत है। पुराना बना हुआ है, आधार कार्ड को लंबे टाइम से अपडेट नहीं करवाया, उसमें कुछ कमियां हैं, नाम की मीनिंग में कमी है या फिर पिता के नाम की मीनिंग सही नहीं है, डेट ऑफ बर्थ सही नहीं है, और वो लोग जाकर केवाईसी करवा रहे हैं। तो अगर ऐसे किसी भी व्यक्ति ने केवाईसी करवा ली तो समझो आधार तो गलत है ही है और जन आधार कार्ड भी गलत हो जाएगा और उसके बाद आप सही भी नहीं कर पाओगे। अभी सही के लिए कोई ऑप्शन नहीं दिया गया है। अगर आपने एक बार केवाईसी करवा दी तो आधार कार्ड वाला जो डेटा है वो सारा का सारा आपका जन आधार कार्ड में चला जाएगा और उसके बाद आपको दिक्कतें आने ही वाली है। तो आपको क्या करना है, पहले आधार कार्ड को चेक करना है। मुख्यतः जो लोग स्टूडेंट हैं, पढ़ाई लिखाई कर रहे हैं, उनको अपनी टेंथ की मार्कशीट के अकॉर्डिंग सारी डिटेल आधार कार्ड में मिला लेनी है, डेट ऑफ बर्थ, नाम वगैरह देख लेना है कि वो सेम टू सेम है कि नहीं। अगर सेम टू सेम है तो ही आप केवाईसी करवाइए। आप ध्यान रखिए, क्योंकि अगर आपके परिवार का जो भी मुखिया या फिर कोई बड़ा जाकर सभी आधार कार्ड ले जाकर केवाईसी करवा दी तो आपको बाद में परेशानी आएगी और समाधान भी नहीं है। और आप सभी को यहाँ पर यह भी पता होना चाहिए कि जन आधार कार्ड में डेट ऑफ बर्थ, नाम वगैरह अपडेट की लिमिट निर्धारित हो चुकी है, आप बार बार अपडेट नहीं कर सकते, तो बाद में आपको कलेक्टर ऑफिस तक जाना पड़ सकता है और उसमें भी हो सकता है कि आपका जन आधार कार्ड सही ना हो, उसमें सुधार ना हो। तो अभी गौर कर लीजिए इस बात पर, क्योंकि कुछ दिनों से मैं देख रहा हूँ लोगों के साथ ये बड़ी समस्याएं आ रही है। जैसे केवाईसी का नाम सुना कि ये अपडेट आई है, लोग फटाफट केवाईसी करवा रहे हैं, गौर ही नहीं कर रहे कि हमारे आधार कार्ड में आखिर डिटेल क्या दर्ज है और जन आधार कार्ड में क्या है। एक बार सही से चेक करिए और अगर आप एक ई धारक है तो भी आपका फ़र्ज़ बनता है कि आप सही से पुष्टि करें कि हाँ आपने चेक कर लिया क्या, ये नाम यही है ना, ये डेट ऑफ बर्थ यही है ना, मैं अपडेट करने जा रहा हूँ, उसके बाद कुछ नहीं हो पाएगा। तो एक बार आप कंफर्म ज़रूर कर लें। इन दिनों में कुछ लोगों को मैंने इस परेशानी से जूझते देखा है, तो मैं नहीं चाहता कि आप लोगों को ये परेशानी आए। तो आप सभी इस video को शेयर करिए और अगर आप समझ गए हैं तो video को लाइक करके बताइए। चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर लीजिए। उम्मीद करता हूँ आपको ये video इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। तो चलिए मिलते हैं अगले video में। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए हर अपडेट सबसे पहले जानने के लिए। कोई भी समस्या आएगी या फिर कोई भी नई अपडेट आएगी तो आपको इसी चैनल पर बता दिया जाएगा। चलिए मिलते हैं अगले video में।